हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। चेहरे पे बहुत ज़्यादा कालापन है, टेनिंग हो चुकी है, दाग धब्बों की प्रॉब्लम है, बहुत ज़्यादा झाइयों की प्रॉब्लम है, तो इस रेमेडी को यूज़ कीजिएगा। इसे लगाने से आपकी Skin अच्छी होगी, Skin पे टाइटनेस आएगा, दाग धब्बे दूर होंगे, झाइयों की प्रॉब्लम है तो वो भी ठीक होने वाली है। काफ़ी अच्छी रेमेडी है, इसे लगाना बहुत आसान है, बनाना भी बहुत आसान है। चलिए फटाफट से देखते हैं इसे किस तरह से लगाना है, किस तरह से बनाना है। इस रेमेडी को बनाने के लिए सबसे पहले आपको लेना है फिटकरी। फिटकरी आपके चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, दाग धब्बों को दूर करने में हेल्प करती है। आपके चेहरे पे बहुत ज़्यादा झाइयों की प्रॉब्लम है तो उसे भी ठीक करने में हेल्प करती है। फिटकरी का आपको पाउडर बना लेना है, चुटकी भर आपको फिटकरी का पाउडर लेना है और आपकी Skin पे आप देखेंगे धीरे धीरे आपके चेहरे के दाग धब्बे जाने लगेगी, jhaiyan हैं तो वो जाएगी। तो काफ़ी अच्छी रेमेडी है, ट्राई ज़रूर कीजिएगा। तो आपको क्या करना है, इस फिटकरी का जो है पाउडर बना लेना है। तो यहाँ पे मैं ले रही हूँ थोड़ा सा फिटकरी का पाउडर, बिल्कुल थोड़ा सा लेना है, ज़्यादा नहीं लेना है, चुटकी भर आपको लेना है फिटकरी का पाउडर। अब इसके अंदर आपको लेने हैं चुटकी भर हल्दी। कस्तूरी हल्दी का यूज़ कर रही हूँ, अगर आपके पास किचन वाली है तो बिल्कुल थोड़ी सी आपको हल्दी लेनी है। हल्दी आपके कलर को फेयर बनाने में हेल्प करती है, रंग को निखारती है, साथ में आपके चेहरे पे जो भी दाग धब्बे पिंपल्स है उसे भी ठीक करती है। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ आधा चम्मच बेसन। बेसन भी आपके चेहरे के रंग को निखारता है, दाग धब्बों को दूर करता है, तो आपको आधा चम्मच बेसन ले लेना है। अब यहाँ पे लेना है एक चम्मच चावल का आटा, जो कि आपकी Skin के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। आपके चेहरे पे जो भी दाग धब्बे हैं उसे ठीक करेगा, झाइयों की प्रॉब्लम है तो उसे ठीक करेगा, स्क्रब का भी काम करेगा। तो एक चम्मच भर के आपको लेना है चावल का आटा। अब यहाँ पे मैं ले रही हूँ नारियल का तेल, जो कि आपके चेहरे के लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है। इसमें थोड़ा सा नारियल का तेल लेना है, आपकी Skin की जो प्रॉब्लम है दाग धब्बों की उसे ठीक करेगा, साथ में झुर्रियां हैं उसे ठीक करेगा, Skin को टाइट बनाने में हेल्प करता है, चेहरे पे नेचुरल ग्लो लाता है। तो थोड़ा सा इसमें नारियल तेल ले लेना है। अब लास्ट में मैं यहाँ पे दही ले रही हूँ, अगर आपके पास कच्चा दूध है तो आप वो भी ले सकते हैं। तो दोनों में से जो आपकी Skin को सूट करे उसे ले लेना है। इसमें थोड़ा थोड़ा मिक्स करना है और आपको इसे अच्छे से मिला लेना है। तो इस तरह से मिलाइएगा। तो इसे ज़्यादा पतला नहीं करना है, इसी वजह से मैं इसमें थोड़ा थोड़ा डाल रही हूँ। तो अच्छे से इसे मिक्स कर ले। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, देख सकते हैं आप। तो मैंने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है, कुछ इस तरह से मिक्स करना है। और आपको ये रेमेडी हफ्ते में एक बार यूज़ करनी है। काफ़ी अच्छी रेमेडी है ये, आपके चेहरे पे स्क्रब का भी काम करेगी, face pack का भी काम करने वाली है। तो किस तरह से लगाना है वो भी आगे वीडियो में बताऊंगी। बहुत अच्छी रेमेडी है, ट्राई जरूर कीजिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए फटाफट से इसे लगा लेते हैं।
तो फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, अपने चेहरे को पहले साफ कर लेना है, उसके बाद ये वाला face pack अच्छे से पूरे चेहरे पे लगा लेना है, पूरे चेहरे पे लगाना है और लगाने के बाद आपको इसे छोड़ देना है। तो आपको क्या करना है, इसे 15 मिनट तक लगा के रखना है, इससे ज़्यादा नहीं रखना है। मसाज करते हुए अपने चेहरे को धो लेना है 15 मिनट के बाद और आप देखेंगे कि एक बार में ही आपका चेहरा अच्छा हो जाएगा, जो भी गंदगी है वो निकल जाएगी, आपकी skin glow करेगी, आपके चेहरे पे जो भी प्रॉब्लम है ना झाइयों की, दाग धब्बों की, वो जाने लगेगी, नेचुरल आपके चेहरे पे ग्लो आने वाला है। तो काफ़ी अच्छी रेमेडी है, ज़रूर इसे ट्राई कीजिएगा, क्योंकि कोई भी रेमेडी हम लगाते हैं तो थोड़ा सा टाइम लेता है, लेकिन कमाल का काम कर देती है। तो धीरे धीरे आपके चेहरे की जो प्रॉब्लम है वो जाने लगेगी। तो ज़रूर इस रेमेडी को ट्राई करें। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।